हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रिया, स्वागत करती हूं आपके अपने channel baby and mom lifestyle में। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाली हूं कि तीन महीने के बच्चे का विकास। सबसे पहले आपको बताती हूँ कि तीन महीने के बच्चे का वज़न और हाइट कितनी होनी चाहिए। तो तीसरे महीने में बेबी गर्ल की लंबाई 4.7 किलो से 6.3 किलो और लंबाई 59.8 सेंटीमीटर तक हो सकती है। वहीं बेबी बॉय का सामान्य वज़न जो होता है वो 5.1 किलो से 6.9 किलो तक हो सकता है और उसकी लंबाई 61.4 सेंटीमीटर तक हो सकती है। इस वीडियो में मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगी, हाइट और वेट, माइलस्टोन, हर चीज़। बट एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, हर बच्चे का विकास अलग होता है, हर बच्चे का अपना एक अलग बनावट होती है और उसकी अलग अलग एक्टिविटीज़ होती हैं। तो अपने बच्चे को किसी और के बच्चे से कंपेयर ना करें। ओके फ्रेंड्स, ये आप बच्चे के माइलस्टोन के विकास के बारे में बताते हैं। सबसे पहले मस्तिष्क का विकास, वो चेहरों को पहचानने लगा है, बहुत सारे नहीं लेकिन जो उसके आसपास ज़्यादा रहते हैं, जैसे माँ के चेहरों को और पापा अगर रहते हैं तो उनके चेहरे को। आवाज़ सुनकर प्रतिक्रिया देने लगा है। जैसे अगर आप अपने बच्चे को दूर से कहीं से बुला रहे हैं या कोई भी बुला रहा है तो वो इधर उधर देखता है कि कौन उसको बुला रहा है, क्योंकि अब वो अपने नाम को भी पहचानने लगा है। तीन महीने का बच्चा बोलता नहीं है, लेकिन अगर आप उससे बात करते हैं रेगुलरली तो बच्चा बोलने की कोशिश करता है, यानी कि आपसे बात करने की कोशिश करेगा। अब उसमें शारीरिक बदलाव के बारे में बताती हूँ। सिर को उठाना, बच्चे तीन महीने के जब हो जाते हैं कंप्लीट तो वो सिर को उठाना सीख जाते हैं। हाथों को शरीर का वज़न संभालना, हल्का हल्का सपोर्ट लेने लगते हैं। खिलौनों को पकड़ने लगते हैं, थोड़ी देर के लिए ही सही पर पकड़ने लगते हैं। चीज़ों को देखना सीख जाते हैं। मुंह में हाथ डालना, पीठ के बल लेटना, पाँव और हाथ चलाना अच्छे से। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं अपने पाँव को मुंह में लेते हैं, अंगूठे जो होते हैं पैर के, तो वो मुंह में भरने लगते हैं। इस तरीके की एक्टिविटी भी करने लगते हैं। महीने का बच्चा खेलना सीख जाता है। अगर आप उससे खेलने के लिए कोई भी एक्टिविटी उसको सिखा रहे हैं हल्की फुल्की, तो वो जल्दी से आपकी आदत को सीख लेगा। तीन महीने के बच्चे के दूध कितना आप देना चाहिए बच्चे को और कितना वो इनटेक कर पाएगा, तो तीन महीने के बच्चे को हर रोज़ 500 से 900 एम एल माँ के दूध की ज़रूरत होती है। शिशु 24 घंटे में 8 से 12 बार माँ के दूध का सेवन कर सकता है। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि तीन महीने के बच्चे के लिए कितनी नींद आवश्यक है। तो 15 घंटे बच्चे सो सकते हैं। रात में 8 से 9 घंटे या 10 घंटे तक सो सकते हैं और दिन में 4 से 5 घंटे बच्चा सो सकता है।
तो अब सबसे इम्पॉर्टेंट बात, तीन महीने के बच्चे को आप कैसे डील करें, क्योंकि कुछ एक्टिविटी होती हैं जो बच्चे को सिखाई जाती हैं और उस सिखाने पर ना बच्चे ऑटोमेटिक वो चीज़ें सीख जाते हैं। क्योंकि अगर आप इस टाइम पे बच्चे को नहीं सिखाएंगे तो फिर बाद में आप लोग ही क्वेश्चन करते हैं कि मेरा बच्चा पलटता नहीं है, बैठता नहीं है, बोलता नहीं है, या कोई एक्टिविटी नहीं करता है, आगे नहीं खिसकना सीखा है, क्राउल करना नहीं सीखा है। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि आप अपने बच्चे को क्या-क्या सिखाइए। पहली चीज़, आप अपने बच्चे को खुली हवा में थोड़ी देर के लिए ही सही लेकिन घुमाने लेकर जाइए। दूसरे बच्चे अगर हैं तो उनके सामने बैठा लिए ताकि बच्चा आपका उनसे घुल मिल सके। ओके फ्रेंड्स, तो आप घर में बच्चे के साथ में ज़रूर खेलिए, आप खेलिए या कोई और गार्जियंस हो उससे बोलिए खेलने के लिए। आपको क्या करना है, बच्चे को पेट के बल लेटाना है। इससे क्या होगा, बच्चा पलटना सीखेगा जल्दी। नेक्स्ट, अगर बच्चे के पेट में गैस है तो उससे बच्चे को रिलीफ मिलेगा। थर्ड चीज़, बच्चे के पेट के बल लिटाने के बाद में आप उसके सामने टॉयज़ डाल दीजिए और कुछ टॉयज़ उसके पास में कुछ थोड़ी सी दूर रखिए तो वो उनको लेने की कोशिश करेगा। इससे बच्चा खिसकने की कोशिश करेगा, वो क्राउल करना जल्दी से। इस टाइम पर आप अपने बच्चे के साथ में और कई सारे गेम खेल सकते हैं। बच्चे को क्लैपिंग करना सिखा सकते हैं, बच्चे को अलग-अलग तरीके की आवाज़ें निकालना सिखा सकते हैं, बच्चे के साथ में लुका छिपी का खेल खेल सकते हैं। तो एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, आप अपने बच्चे को टमी टाइम ज़्यादा से ज़्यादा दीजिए ताकि आपके बच्चे को आराम मिले। और अगर बच्चा आराम रहेगा पेट में तो बच्चा ज़्यादा एक्टिव रहेगा। और आप अपने बच्चे को टीवी और मोबाइल से थोड़ा दूर रखिए, क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा कि आ, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि बोल नहीं पाते हैं। दो साल का बच्चा हो गया, चार साल का बच्चा हो गया और वो बोलना ही नहीं सीखा है। मेन रीज़न यही होता है कि वो मोबाइल और टीवी के एडिक्ट हो जाते हैं और बोलना नहीं सीख पाते हैं या बोलने में उनको मज़ा नहीं आता है।
आई होप ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा हो। अगर थोड़ा बहुत भी इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए।